नमस्कार बच्चो बैसिक शिक्षा के इस ओनलाइन लेर्णिंग प्लेटफोम पर आप सभी का हार्दिक स्वागत हैं तो ये बच्चो हमारी PPL परिक्षा प्रिमेर लीग का हमारा आज फर्स्ट एपिसोड है बच्चो जिसमें आज हम सोलिड इस्टेट ठो सवस्ता के बारे में जो भी इंपोर्टेंट कंसेप्ट है इंपोर्टेंट फॉर्मूला जे उन सभी का डिस्कसन करेंगे अब चूंकि बच्चो आपके एक्जाम में बहुत कम टाइम बचा है तो आपको 2020 किर्केट खेलना है अब आपको कर बाउंडीज में डील करनी है बच्चो फोर इसलिए इसी प्रियास में मेरी भी आपको कोशिश रहेगी कि आप तक कम टाइम में में ज्यादा से ज्यादा चीजे पोंचा सको जो आपके एक्जाम में बहुत ज्यादा बेनिफिशियल साबित हो तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अमारा डिसकसन तो पहला है के आदार पे बच्चो ठोस दो परकार के होते हैं पहला क्रिश्टलाइन सॉलिड क्रिश्टलिय ठोस सेकिंड होता अमर्फस सॉलिड क्रिश्टलिय ठोस अब क्रिश्टलिय ठोस को बच्चों ट्रू सॉलिड भी बोलते वास्त्री ठोस और इनको हम सुडो सॉलिड या पिर सुपर कूल लिक्विड बोलते हैं अती सितित ध्रव बोलते हैं इन में बच्चो क्रिस्टलाइन सॉलिड में रेगूलर अरेंजमेंट और कॉंस्टिटूट पार्टिकल जो आपके अव्यविकन है उनकी एक नियमित व्यवस्ता होती है यहां पर बच्चो इस रेगूलर अर होती है इनकी अनिष्चित जामित होती है क्यों सर क्योंकि जब इसमें अरेंजमेंट प्वेश्ट होगी आगे देखिये बच्चो इनका सार्क मेल्टिंग पौइंट होता है मतलब दिक्समें गलनांग यह मतलब फिक्स पॉइंट आएगा जैसे मालों हंड्रेड डिग्री celsius तो वो एक particular point होगा वो किसका होगा crystalline solid का लेकिन इसमें कि अतर diffuse melting point होता है बच्चो melting point की range होती है जैसे आपको बोल देंगे कि melting point इसका 95-100 के बीच होगा तो वो एक fix नहीं है आगे देखिए long range solid यह बच्चो दिर्ग पराश्ठोस होते मतलब पूरे crystal lattice में अव्यवी कणों की यही वेवस्ता होती रहती है और यह short range solid होते हैं इनके arrangement change होती रहती है यह बच्चो एन आईसोट्रोपिक इन नेचर होते हैं विसम देशिक परकर्ति के होते हैं यह विसम देशिक परकर्ति क्या है बच्चो दिशा के अनुसार बोत्तिक गुणों में परिवर्तन क्योंकि बच्चो आपके crystal line solid है उनमें क्या होता है arrangement वो पार्टिकल regular होता है इसलिए अगर आप different direction में जाओगे तो आपको physical properties different different मिलेगी जैसे सर अफ़र्तना को गया refractive index हो गया वेद्यूत परतिरोदक्ता ETC अब बच्चो इनके example बहुत ज्यादा important है इसके example होते हैं जैसे sodium chloride quartz diamond graphite और इनके example होते हैं glass rubber plastic यह थे बच्चो आपके type of solid अब हम आगे पढ़ेंगे crystalline solid के type क्या बच्चो आपके जो crystalline solid है उनको भी फरदर हम चार टाइप में classify करते हैं ionic solid, covalent या network solid, metallic solid या पिर molecular solid अब बच्चो constituent particle जिन से यह मिलकर बने है ionic solid में ions होते हैं बच्चो, covalent में atom होते हैं और metallic solid में क्या होते हैं kernels होते हैं मतलब electron का c होता है बच्चो और उसमें क्या होता है metal परमाणों व्यवस्तित होता है उसकों बोलते हैं kernel और molecular solid में molecules होते हैं अब बच्चो में अगर force of attraction की बात करूँ तो ionic solid में electrostatic force of attraction पाये जाता है क्या सर? electrostatic force of attraction पाये जाता है covalent solid में covalent bond होगा सेंसेंज़क बंद होगा metallic solid में metallic bond होगा अब बच्चो जो molecular solid है उनको फरदर हम आगे तीन भागों में classify करते हैं कौन कौन से सर्ट टाइप है वह ऐसा non polar molecular solid polar molecular solid और hydrogen bonded molecular solid यह इसके एक्जामपल हो गए हच्टू आइटू सी चील फोर आरगन इटिसी इसके हो गए बच्चो एस सो टू और scl क्या सर sulfur dioxide और आपका scl इसका एक्जामपल हो गया आगे देखे hydrogen bonded में आपका h2o ice क्या हो गया सर इसका एक्जामपल हो गया अब बच्चो जो non polar होता है उसमें London force पाया जाता है इसमें dipole dipole interaction पाया जाता है और इसमें hydrogen bond पाया जाता है ठीक है सर अब देखे ionic solid बच्चो insulator होते है रूम temperature पर जो कमरे के ताप पर यह क्या होते है विद्दूत के कूछ आलक होते है लेकिन conductor होते है एक्जामपल यह विलियन में यह विद्दूत के चालक होते है इसके एक्जामपल याद रखने है आपको बच्चो जैसे NaCl zinc blend calcium fluoride magnesium oxide यह बच्चो इं titanium nitride boron nitride diamond etc ठीक है बच्चो एक silicon carbide भी कर लीजिए बच्चो जिसको हम कार्बो रंडम बोलते है यह भी आपका crystalline solid का classification आगे बढ़ते हैं अब बच्चो एनी क्यूब कंटेंस एक क्यूब में गन में क्या क्या होते हैं बच्चो एक तो बारा कोर्णर होते हैं बारा कोने होते हैं छे बच्चो इसमें फलक होते हैं जैसे मैं रूम की बाद करूं तो एक छत फर्स और चार दिवारे तो च्छे इसके हो गएं चार बोडिडा ओंगे बच्चो जो आपके क्या होते हैं काई विकन बोडिडा इगनल क्या होते हैं तो सिकस में क्या हो जाएं घर कईक होते हैं वो सर दो होते हैं एक्जाम में ये क्यूशन आता है कि अल्टरनेट फेर सेंटर से रिलेटेड तो आपको ध्यान रखना है कि एक कांत्रियत फलक के अंदर दो होते हैं आगे बढ़िए अब कॉंट्रिब्यूशन इन यूनिट सेल बच्चों हम देखेंगे कि इकाई कोष्ट क्या है तीन है फिजिकल इन औरगयों और उसमें से एक पाड़ तो वन बैए त्री इसी परकार बच्चों एक यूनिट येल में आते हैं ज देखेंग तो बच्चों जकोर्ण। होता है उसका contribution होता है one by eight in unit cell आपका face का होता है बच्चो one by two age किनारे का होता है बच्चो आपका one by four और जो center में होता है बच्चो उसका तो कितना हो जाएगा one ही हो जाएगा चलिए क्या बोड़ी सेंटर का होता है वन क्योंकि जो बोड़ी के अंदर ही आ गया चलिए आगे बढ़ते हैं अब टाइप ओप crystal system बच्चो यह जो आप देख रहे हो crystal क्या जो क्यूब देख रहे हो इसमें जो यह भुजा की लंबा बच्चो आपका crystal system को साथ टाइप में डिवाइड किया गया है सर कौन कौन से पहला है क्यूबिक गनिये टेट्रागोनल द्विसम लंबाक्स और्थो रॉम्बिक त्रिसम लंबाक्स हेग्जागोनल सट कौन है रॉम्बिक त्रिंताक्स यह त्रिकौन है जींदा में द्विसमें अगरं बात करूं तो इसमें बराबर ब्राबर सी्हिए अ करना है एक को नोट इक्वल कर देना है फिर दोनों को नोट इक्वल कर देना है सर फिर वापिस एक को नोट इक्वल फिर तीनों इक्वल और फिर एज नोट इक्वल टू बी नोट इक्वल टू सी और एज नोट इक्वल टू बी नोट इक्वल टू सी अगर मैं एक्जियल ए kaikonal में तो alpha बड़ाबर beta बड़ाबर सफेकोड़ और गामा अगर मैं बात करूं homic में तो यहां पे alpha बड़ाबर beta बड़ा गामा होता है लेकिन होता है इसमें alpha ब्रभार बीटा बराबर 90 होता लेकिन गामा nota सेक्वाल नाेन्टी होता धॉत और इस अलफा इस नोट इक्वल टू बीटा, नोट इक्वल टू गामा, नोट इक्वल टू 90, अब बच्चो पोसिबल वेरियेशन, इनके बच्चो चोटल 14 वेरियेशन पोसिबल है, जिनको ब्रेवे लेटीस बोलते हैं, आप इसको S से याद रख सकते हो, 3, 2, 4, 1, 1, 2, 1, ये एक मोबाइल नमबर है, आप ऐसे याद रख सकते हो, सब में बच्चो SCC होगा, सिंपल यूनिट सेल, ठीक है सर, S मतलब सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल, जिसमें 4 है, उसमें BCC भी होगा, SCC, BCC, FCC और ECC, जिसमें 2 हैं, तो स्टार्टिंग वाले में SCC, BCC होगा, यहां पे ब सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल, सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल, और यहां पे SCC, BCC और FCC, यह बच्चो 14 ब्रेवेल 80 से आपको यह पता होने चाहिए, आगे बढ़िए, यूनिट सेल बच्चो, यूनिट सेल, एककाई कोश्टी का 2 परकार की होती है, प्रीमिटिव यून पर प्रेजेंट होते हैं, और इसमें परबावी पर्मानों की संख्या होती है, जेड बराबर 1 by 8, एक कोर्नर का कोंट्रिब्यूशन इंटू 8 कोर्नर बराबर 1, बोड़ी सेंटर में बच्चो, पर भी होती है, और बोडी के सेंटर में भी होती है, यूनिक क्या एटम तो यहां z होगा 1 by 8 into 8 plus 1 तो z equal to 2 हो गया फैस सेंटर में बच्चो जो आपके atoms होते हैं वो corner पे भी present होते हैं और हर एक face के center पे भी present होते हैं तो z बराबर 1 by 8 a corner का contribution into total 8 corner plus 1 face का contribution 1 by 2 into total 6 faces तो यहां से z आ गया 4 और जो end center है बच्चो इसमें atom एक तो present होते हैं आपके corner पे और कोई दो opposite face के center पे any two opposite face center तो यहां पे z आ जाता है 1 by 8 into 8 plus 1 by 2 into 2 तो यहां से z आ जाता है 2 यह z होता है effective number of atom in unit cell यह आपको ध्यान में रखना है बच्चो आगे बढ़िए यह एक बच्चो मैंने table बना रखी है कि relation between a and r z void percentage और packing efficiency scc के लिए bcc के लिए और आपका fcc के लिए तो यहां पे scc के लिए r बराबर होता है a by 2 z बराबर होता है 1 हमने देखा है पीछे इसकी packing efficiency होते है बच्चो 52.4% और void percentage मतलब कितना रिक्तिस्तान है वो 100 में से आप इसको गटा लोगे तो यह आ जाएगा 47.6% बच्चो अगर मैं bcc की बात करो तो यहां पे r बराबर होता है root 3 by 4 a यहां पे z हो जाता है 2 packing efficiency होते है 68% void percentage होता है 32% fcc की बात करो तो यहां आर बराबर होता है a by 2 root 2 जहां पे a क्या है भुजा लंबाई a's length जैड होता है 4 packing efficiency होते है 74% और void percentage होता है बच्चो 26% आगे बढ़िए यह बच्चो वोइड आ गई रिखती का है अब रिखती का है बच्चो चार टाइप की होती है trigonal tetraideral oct interval और cubic three cone यह 36th पल के अश्ट पल के गणिये अब बच्चो तीन एटम को मैं इस परकार रख दू के वो एक trigonal क्या त्री कोन्न का निर्माण करें त्री बूद निर्माण करें तो इनके बीच में जो वोइड बनी इसको आम ट्राइगोनल वोड बोल्ते हैं। और इसका coordination number बच्चो 3 होता है क्योंकि ये 3 atom से मिलके बनी है AC परकार बच्चो जो 30 ये बनी है 3 atom की void इसके उपर में 1 atom और रख दूँ तो यहां tetrahydral void बन जाती है और coordination number हो जाता है 4 octahedral में बच्चो 3 के opposite में 3 रख दूँ तो यहां पर coordination number हो जाते है 6 और गनिये में बच्चो 4 atom है उनके उपर में 4 और रख दूँ तो यह क्या बन जाती है cubic unit cell और यहां पर जो coordination number हो जाता है वो हो जाता है 8 क्योंकि 8 atom से मिलके बनी है तो यह आपको ध्यान रखने है आगे आजे यह बच्चो void in FCC FCC में रिखती का है तो FCC में बच्चो दो परकार की रिखती का है पाई जाती है पहली octahedral void OHV और दूसरी होती है THV अब OHV की position क्या है बच्चो यह एक तो each a center पर present होती है present at each a center as well as center of FCC अब number of OHV कोई बोल दे तो sir each a center का contribution कितना था one by four into total 12 प्लस आपका जो क्या है center है उसका one होता है तो यहां से आ जाएगा फोर अब बच्चो जो tetra ideal void होती है वो हर एक body diagonal पर दो टी एच्वी प्रेजेंट होती है तो यहां पर कोई पूछ ले मुझे number of THV तो वो कितनी हो जाएगी सर हर एक body diagonal पर दो टी एच्वी होती है तो यहां से टू इंटू फोर बोडी डाइगनल होते है तो यह हो जाएगी एट अब आगे बढ़िए की points बच्चो यह आपको कुछ point है जो ध्यान रखने है यह सर कहां पर यूज होंगे जब आप numerical करोगे अगर आपको बोल दे FCC यह CCP type close packing में total number of atom per unit cell सर 4 होते है number of OHV पीछे हमने देखा है फोर है और number of THV 8 है तो बच्चो यह number of atom per unit cell हो गए जेड अगर मैं OHV की संख्या को बोल दू एन तो हमेशा ध्यान रखना THV की संख्या होगी 2N यह आपको एक्जाम में इस टाइप के क्यूशन आते है कि OHV की इतनी है तो आपको THV की पता होनी चाहिए कि 2N होगी और सेम एप्लिकेबल पोर SCP 3D SCP 3D में भी बच्चो वहाँ पे जो OHV हो जाएगी 6 और THV हो जाएगी उसकी डबल 12 आगे बढ़िये और यह है आपकी एज लेंद भुजा लंबाई आगे बढ़िये बच्चो मैगनेटिक प्रोपर्टी अब बच्चो आपके जो सब्स्टांस है उनको पांच क्या टाइप में डिवाइड किया गया on the basis of their magnetic प्रोपर्टी पहला है पेरा मेगनेटिज्म इसको हम बोलते है अनूच उम्बक कत्व यह क्या होते हैं बच्चो वीकली अट्रेक्ट होते हैं बाई magnetic फिल्ड भी जो आपका चुम्बक के छेतर है उससे दुर्बल रूप से आकर्सित होते हैं इनके पास बच्चो आयुगमित इलेक्ट्रोन उपस्तित होते हैं इसके एक्जामपल बच्चो ओट्टू आपकी MOT के अकोर्डिंग आपकी क्या है डाई ओक्सीजन भी पेरा मेगनेटिक होते हैं FE2 प्लस CR3 प्लस ETC दूसरा होता बच्चो डाया मेगनेटिज में इसको हम बोलते हैं परती चुम्बक कत्व तो यह क्या होते है सर वीकली रिपेर्ड बाई मेगनेटिक फिल्ड भी यह चुम्बक के छेतर से दुर्बल रूप से परती करसित होते हैं इनके पास बच्चो अनपेर इलेक्ट्रोन अपसेंट होते हैं अनुपस्तित होते हैं इसके एक्जामपल आपको ध्यान रखने ब एंजीन हो गया एटी सी आगे बढ़िए फेरो मेंगनेटिज में इसको हम बोलते हैं लोह चुम्बक कत्व यह क्या होते हैं बच्चो इस्ट्रोंगली अट्रेक्टेड बाई मेगनेटिक फिल्ड यह बच्चो चुम्बक के छेतर से परबल रूप से आकरसित होते हैं और यूज टू मेक पर्मानेंट मेगनेट यह इसता है चुम्बक के निर्माण में यूज होते हैं अब बच्चो इन में जो क्या होते हैं मेगनेटिक मुमेंट होते हैं वो रेंडमली अलाइंड होते हैं इलेक्ट्रोंओं के जिनको हम बोलते हैं बच्चो डोमेन तो यह मानल मेंन होते हैं बच्छो कि वो एक ही डाइरेक्शन क्या हो जाते हैं और अगर अब इस मेगनेटिक को हटा भी दे तो इनकी डाइरेक्शन चेंज नहीं होती है बच्छो करते हैं परमानेन्टане इनका प्रमानेंट बनाने में चलाँ इसके एक्जामपल बेखोन फेरस कोबाल निकल और क्रोमियम ओक्साइड सी आरोटू अब आज यह एंटी फेरो मेंगनेटिज में परती लोहय चुम्बकत्व इसमें जो बच्चों डॉमेन होते हैं वह equally in number what opposite in direction होते मतलब संख्या में समान होते हैं लेकिन एक दूसरे की विपरीद इसा में होते हैं जिसके कारण यह एक दूसरे के magnetic moment को क्या कर देते सर केंसिल कर देते एक का उपपर एक का निचे एक दूसरे के magnetic moment को cancel out कर देते हैं इसलिए जो इनका net magnetic moment होता है वो बच्चो जीरो होता है और इसके example होते हैं बच्चो MNO2, Fe2O3, Hematite ETC यह इसके बच्चो example होते हैं आगे बढ़िए फैरी magnetism में इसको बोलते हैं फैरी चुम्बक कत्व इसमें जो बच्चो डोमेन होते हैं वो randomly aligned होते हैं कुछ की direction उपर नीचे उपर उपर नीचे मतलब कोई fix direction नहीं होती है इनका magnetic moment बच्चो low होता है comparatively क्यों कुछ का उपर है कुछ का नीचे तो थोड़ा बहुत magnetic moment cancel out हो जाता है अब इसके example Fe3O4 magnetite M Fe2O4 इनको बोलते हैं बच्चो फेराइट यहाँ पे M metal zinc भी हो सकती है magnesium बच्चो प्रोपर्टी है कि अगर हम फैरी magnetic substance को गरम करें तो यह अपना फैरी magnetic behavior लोज कर देते हैं और यह पेरा magnetic अनुच उंबक के पदार्तों में convert हो जाते हैं तो यह आपको ध्यान में रखना है बच्चो यह भी क्यूशन आ सकता है तो थैंक्यू वेरी मच बच्चो यह था हमारा solid state का one short revision जिसमें हमने important concept important formula जो भी चीजे ज्यादा तर हमने cover कर लिए आपको अगर अच्छा लगा हो आपके लिए फाइदेमन साबित हो रहा हो तो आप बच्चो कमेंट करके review जरूर दे जिससे मैं भी आगे और अच्छे वीडियो ला सकूँ थैंक्यू बच्चो मिलते हैं पर नेक्स चेप्टर के साथ थैंक्यू